हाई सस्तियाकाल, स्वागत है आप सबका आपके अपनी यूट्यूब चैनल पॉलिवोड पॉक्स ओफिस टॉट कॉम, मूवीज, म्यूजिक एंड मूव चंदिगड में पहली बार होगा मेगा एयर शो, पाइटर जैट दिखाएंगे अपने खर्टब देश्पुर में 8 अक्तूबर को एयर फूस डिब मनाया जाएगा इस दिन चंदिगड में पहली बार इंडियन एयर फूस की टी में एयर शो का आयोजन करने जा रही है इससे पहले एयर शो केवल गाजियाबाद के हिंडन एयर बेस में ही आयोजित किया जाता था परन्तु अपकी बार इस शो का आयोजन गाजियाबाद के हिंडन एयर बेस से बाहर चंदिगड में किया जाएगा इस एयर शो का लुफ्स आसपास के शहरवासी भी उठा सकते है चंदिगड प्रशाशन की तरफ से चल रही तैयारियों का अंतिम रूप दे दिया गया है एयर फोस डे के दिन होने वाले इस शो को देखने के लिए चंदिगड के साथ साथ दूसरी राज्यू के भी लोग आ सकते हैं यह शो दो दिन तक चलेगा आज 6 अक्टूबर को सुपना नेक पर इसकी फुल रिहरसल होगी रिहरसल के दौरान भी लोग इस शो को देख सकते हैं इस शो को देखने के लिए पहले सीट बुक करवानी होगी सीट बुकिंग बिल्कुल फ्री की जाएगी सीट बुक करवाने के लिए चंदिगर टूरिज्म की आप टाउनलोड करनी होगी और इस आप से ही सीट बुक करवानी होगी इसके लिए कोई शुल्क नहीं लिया जाएगा एरबोस देखर होने वाले शो के दौरान मुख्यातिती की तोर पर राश्ट्र पति मुर्मू और एरफोर्स के तीनों से नाओं के कमांडर इंचेश सिरकत करेंगे इसके अलावा पंजाब के राज्य पाल और चंदिगर के प्रशाशक बनवारी लाल भी कारिकरम में फस्तित रहेंगे यह शो एक घंटे से जादा के समय तक चलेगा इसमें आकाश कंगा, पैरेट उपर, ट्रांस्पोर्ट एरक्राफ्ट, हैलिकॉप्टर और एडवान्स फाइटर भी एडवान्स फाइटर की टीमें भी भाग लेगी इस शो को देखने के लिए स्कूली बच्चों को भी इन्वाइट किया गया है इस शो में लगभक सौ विमान विभिन विभिन कर्तब दिखाएंगे इस कारेक्राब में मिग 21, चिनुक हैलिकॉप्टर, फाइटर जेट रफाल, सहित, तूसरे विमान वे सुकना लेक पर अपनी अपनी ताकत दिखाएंगे इस शो केवल गाजयबाद के हिंडन में ही किया जाता था लेकिन पीएम मोदी के दिर्देशो के पर पहली बार मेगा इस शो का आयोजन चंदिगर में किया जाएगा वर्ष 1971 के युद्ध के स्वर्णिम वेजा की याद में पिछले वर्ष 22 सब्तंबर को हुए इस शो का आयोजन सुकना लेक पर ही किया गया था इस शो का नाम सूर्य किरन रखा गया था इसे देखने के लिए सुखना लेक पर भारी संख्या में लोगों की भीर उमड रही थी फिलहाल अब 8 अस्टूबर को होने वाले इस शो के तैयारिया शुरू कर दी गई है पूरे दिन आस्मान में फाइटर जट उड़ते दिखाई देते हैं और लड़ाकों विमानों की आवाद आस्मान में कुछ नहीं लगती है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूले और ऐसे ही चिक पटी बसालेदार खबरों के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें और इसे सब्सक्राइब करना ना भूले